हेलो दोस्तों, तो आज अट्ठाईस दिसंबर और आप देख रहे हैं learn GK with AJ. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Current Affairs के कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए ऐसे वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिन भी क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं वो सभी कॉम्पिटिशन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं, तो आप सारे क्वेश्चन को अच्छे से याद करिएगा। दोस्तों, हम हर क्वेश्चन रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आपको बताएंगे, तो आप उनको भी अच्छे से याद करिएगा। तो चलिए दोस्तों, हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे हर वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, 2022 से इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में कितनी टीमें प्रतिस्पर्धा करेगी? तो दोस्तों, 2022 से इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में 10 टीमें प्रतिस्पर्धा करेगी। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने अहमदाबाद में अपनी 89वीं वार्षिक आम बैठक आयोजित की। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि 10 टीमें इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में 2022 से वर्तमान 8 टीमों के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करेगी। अब दोस्तों, यहाँ पे बीसीसीआई की बात हो रही तो अभी बीसीसीआई के हेड कौन है? सौरव गांगुली। दोस्तों, बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? मुंबई में। अब दोस्तों, बीसीसीआई, अब यहाँ पे क्रिकेट की बात हो रही तो पूरे वर्ल्ड में क्रिकेट को कौन रेगुलेट करता है? आईसीसी। आईसीसी का वो मुख्यालय कहाँ है? यूएई में। दोस्तों, अब पूरे वर्ल्ड में क्रिकेट को आईसीसी रेगुलेट करता है और पूरे वर्ल्ड में फुटबॉल को कौन रेगुलेट करता है? फीफा। और पूरे वर्ल्ड में टेनिस को कौन रेगुलेट करता है? एटीपी। दोस्तों, एटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? Association of tennis professionals. तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ अभ्यारण्य में भारत का पहला hot air balloon wild life safari किस बाघ अभ्यारण्य में शुरू किया गया है? तो दोस्तों, बाघ अभ्यारण्य में भारत का पहला hot air balloon wild life safari Bandhavgarh tiger reserve में शुरू किया गया है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, बाघ अभ्यारण्य में भारत का पहला hot air balloon wild life safari Madhya Pradesh के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में शुरू किया गया है। तो दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट हो सकता है और आपके इससे क्वेश्चन भी उठ सकते हो, तो आप इसको अच्छे से याद करिएगा। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप ई संपदा किस क्षेत्र द्वारा शुरू किया गया है? तो दोस्तों, वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप ई संपदा संपदा निदेशालय द्वारा शुरू किया गया है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, आवास और शहरी मामलों में राज्य मंत्री यानी आईसी हरदीप एस पुरी ने 25 दिसंबर 2020 को एक नया वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप ई संपदा लॉन्च किया है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण महानिदेशालय डीजीटी ने आईटीआई छात्रों के लिए डिजिटल लर्निंग और स्किलिंग पहल शुरू करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो दोस्तों, प्रशिक्षण महानिदेशालय डीजीटी ने आईआईटी छात्रों के लिए डिजिटल लर्निंग और स्किलिंग पहल शुरू करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ साझेदारी की है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय एमएसडीई के तत्वावधान में प्रशिक्षण महानिदेशालय डीजीटी ने आईटीआई छात्रों के लिए एक डिजिटल सामग्री प्रदान करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट और नेस नैसकॉम फाउंडेशन के साथ सहयोग किया है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन साबित का संकल्प और समाधान पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों, कोविड नाइन्टीन सबिता का संकल्प और समाधान पुस्तक के लेखक है कैलाश सत्यार्थी। तो दोस्तों, हमारा ए ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ मिनट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी अपनी नई पुस्तक उन्नीस नई पुस्तक कोविड नाइन्टीन सभ्यता का संकल्प और समाधान, जो कोविड नाइन्टीन सभ्यता और समाधान का संकट भी इसको बोल सकते हैं, लेकर आए हैं। तो दोस्तों इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इससे आपको एक पॉइंट और पता चलता है कि जो कैलाश सत्यार्थी जी है, ये नोबेल पुरस्कार विजेता भी रह चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पुरुष क्रिकेट टीम के लिए चयनकर्ताओं के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, राष्ट्रीय पुरुष क्रिकेट टीम के लिए चयनकर्ताओं के रूप में चेतन शर्मा को नियुक्त किया गया है। तो हाँ, बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं।
दोस्तों, इसके अलावा पूर्व क्रिकेटर चेतन शर्मा को मदन लाल की अध्यक्षता वाली क्रिकेट सलाहकार समिति द्वारा राष्ट्रीय पुरुष क्रिकेट टीम के लिए चयनकर्ताओं के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों, जो चेतन शर्मा थे ये भी पूर्व भारतीय क्रिकेटर थे और इनको अभी राष्ट्रीय पुरुष क्रिकेट टीम के चयनकर्ताओं के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉबिन जैकमैन जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस देश के पूर्व क्रिकेटर थे? तो दोस्तों, रॉबिन जैकमैन दोस्तों इनका हाल ही में निधन हो गया है, ये इंग्लैंड देश के पूर्व क्रिकेटर थे। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर और कमेंटेटर रॉबिन जैकमैन का निधन हो गया है। वह पिचहत्तर वर्ष के थे और इनका भी निधन हो गया है, तो इनकी पिचहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने लॉन्ग मार्च एट को अपनी पहली उड़ान में वर्तमान कक्षा में सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो दोस्तों, अभी चीन ने लॉन्ग मार्च एट को अपनी पहली उड़ान में वर्तमान कक्षा में सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, चीन की पहली उड़ान पर लॉन्ग मार्च एट रॉकेट लॉन्च किया। पुनः प्रायोज्य बूस्टर की योजना के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। रॉकेट के भविष्य संस्करण ज़मीन पर उतरने में सक्षम होंगे। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक गश्ती जहाज सुजीत ने किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों, अभी भारतीय तटरक्षक गश्ती जहाज सुजीत को गोवा में लॉन्च किया गया है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, भारतीय कोस्ट गार्ड जहाज सुजीत 105 मीटर ऑफ तट गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में दूसरा गोवा में कमीशन किया गया है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने कंपनियों ने समझौते ज्ञापन पर मैग्नेटिक महाराष्ट्र 2.0 पहल के तहत महाराष्ट्र सरकार के साथ इकसठ हज़ार करोड़ की का समझौता किया है? तो दोस्तों, अभी 25 कंपनियों ने मैग्नेटिक महाराष्ट्र 2.0 पहल के तहत महाराष्ट्र सरकार के साथ इकसठ हज़ार करोड़ का समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो हमारा ए ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, महाराष्ट्र राज्य सरकार ने अपनी चुंबकीय महाराष्ट्र पहल के तहत पंद्रह से अधिक क्षेत्रों में 25 भारतीय कंपनियों के साथ इकसठ हज़ार करोड़ रुपए के समझौते ज्ञापन यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। तो चलिए दोस्तों, हम नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सरकार ने अपने राज्य में फर्स्ट फ्रूट्स पोर्टल का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों, अभी कर्नाटक सरकार ने अपने राज्य में पहले फ्रूट्स पोर्टल का उद्घाटन किया है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, हम इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, कर्नाटक सरकार ने ई गवर्नेंस की एक परियोजना फ्रूट्स, जिसको किसान पंजीकरण और एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली भी बोलते हैं, पोर्टल का उद्घाटन किया है। तो दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला, पहली परियोजना फ्रूट्स नाम से लॉन्च हुई है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ मिनट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, हर साल 24 दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो दोस्तों, ये आपको एक इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि भारत में हर साल 24 दिसंबर को मनाया जाता है। दोस्तों, ये ये है कि भारत में खाली 24 दिसंबर को मनाया जाता है, पूरे वर्ल्ड में मतलब अलग अलग देशों की अलग अलग डेट है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में एक नया ट्राइब्स इंडिया आउटलेट शुरू किया है? तो दोस्तों, श्री अर्जुन मुंडा ने असम राज्य में एक नया ट्राइब्स इंडिया आउटलेट शुरू किया है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, गुवाहाटी असम में 126वां ट्राइब्स इंडिया शोरूम शुरू किया गया है। इससे आदिवासी हस्तशिल्प और हथकरघा और वन धन प्राकृतिक और प्रतिरक्षा बूस्टर के वर्णन में मदद मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर भारत ने सीएसएन के तहत क्षेत्र का विस्तार करने के लिए तटीय रडार स्टेशन स्थापित किया है? तो दोस्तों, अभी मालदीव, म्यांमार और बांग्लादेश के साथ मिलकर भारत ने सीएसएन के तहत क्षेत्र का विस्तार करने के लिए तटीय रडार स्टेशन स्थापित किया है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ मिनट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, भारत ने तटीय निगरानी नेटवर्क सीएसएन के तहत क्षेत्र का विस्तार करने की अपनी योजना के तहत मालदीव, म्यांमार और बांग्लादेश में तटीय रडार स्टेशन स्थापित करने की योजना बनाई है।
तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भर में संयुक्त खनिज अन्वेषण के लिए किन कंपनियों ने समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों, भारत भर में संयुक्त खनिज अन्वेषण के लिए एनएमडीसी और एमईसीएल कंपनियों ने समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, लौह अयस्क प्रमुख एनएमडीसी लिमिटेड ने भारत में विभिन्न राज्यों में पारस्परिक रूप से सहमत परियोजनाओं में लौह अयस्क, सोना, कोयला, हीरा और अन्य खनिजों के लिए संयुक्त अन्वेषण की खनिज निगम लिमिटेड एमईसीएल के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2020 का विषय क्या है? तो दोस्तों, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2020 का विषय है उपभोक्ता के लिए सुरक्षित भोजन। तो हमारा ए ऑप्शन सही है। दोस्तों, अब हमने पहले ये जाना था कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया गया है। तो दोस्तों, कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को। और अब हम ये जानेंगे कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2020 की थीम क्या थी, यानी विषय क्या थी। दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं क्योंकि थीम से जो है वो बहुत क्वेश्चन उठते हैं। तो चलिए इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2020 का विषय द सस्टेनेबल कंज्यूमर है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम किस स्थान पर एफ I S twenty twenty में समाप्त हो गई है? तो दोस्तों, भारतीय टीम पुरुष हॉकी टीम चौथे स्थान पर एफ I S twenty twenty में समाप्त हो गई है। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, को वर्ष का एक बड़ा हिस्सा बाधित होने के बाद भारतीय पुरुष हॉकी टीम 2020 में चौथे स्थान पर रही है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने 500 million dollar green national highway corridor परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों, अभी विश्व बैंक और पर्यटन मंत्रालय ने 500 million dollar green national highway corridor परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं।
दोस्तों, एल एंड टी प्रमुख प्रणालियों की डिलीवरी के लिए ग्रीन चैनल का दर्जा देने वाली पहली निजी क्षेत्र की रक्षा कंपनी होने का गौरव रखती है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने Covid nineteen vaccine market dashboard launch किया है? तो दोस्तों, अभी यूनिसेफ ने Covid nineteen vaccine market dashboard launch किया है। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, यूनिसेफ ने एक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बाजार डैशबोर्ड लॉन्च करने की घोषणा की है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनंत कंपनियों को विदेशी कंपनियों के लिए ऑनलाइन मंच लॉन्च करने के लिए भारत में कौन सा बैंक एक बैंक बन गया है? तो दोस्तों, अनंत कंपनियों को भारतीय कंपनियों के लिए ऑनलाइन मंच लॉन्च करने के लिए आईसीसीआई बैंक, आई आईसीआईसीआई बैंक एक मतलब उनके लिए विदेशी कंपनियों के लिए एक बैंक बन गया है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं। दोस्तों, आईसीसीआई आईसीआईसीआई बैंक ने विदेशी कंपनियों का भारत में व्यापार स्थापित स्थगित स्थापित करने या विस्तार करने में सक्षम बनाने के लिए एक ऑनलाइन मंच शुरू किया है। प्लेटफॉर्म को इन्फिनिटी इंडिया के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, इन्फिनिटी इंडिया को अपन अनंत भारत भी बोल सकते हैं, जो बैंकिंग समाधान प्रदान करेगा, साथ ही ग्राहकों को मूल्यवर्धित सुविधाएं भी प्रदान करेगा। तो दोस्तों, हमारा आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे हर वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, लास्ट में इतना ही कहना चाहता हूँ कि अगर आप में से किसी को भी सोलर पावर प्लांट के रिगार्डिंग कुछ भी क्वेरी हो या आपको अपने घर या कहीं पे भी सोलर पावर प्लांट लगवाना हो तो आप स्क्रीन पे दिए फ़ोन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। दोस्तों, आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और आपको हमारी वेबसाइट की लिंक भी दे देंगे, जहाँ पे जाके आप हमारे बारे में और भी जान सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।